करनाल के निसिंग में आखों में मिर्च डाल कर रुपई छीनने वाले सक्रिये हैं आपको बता दे कि करनाल के सांबली मोड निसिंग में दिन के समय नरेश कुमार निवासी निसिंग से एक युवक उसकी आखों में मिर्ची डाल कर फरार हो गया इस ओरान वहुन से 10,000 रुपए भी छीन कर ले गया जैसे ही पुलिस को शिकायत मिली तो पुलिस हरकत में आ गई पुलिस ने शिकायत के आधार पर जांच तफ्तीश शुरू कर दी है इस ओरान आरोपी गुर्बास सिंग निवासी गाउं सिंगडा को काबू किया गया बताते चलें कि मामले की तफ्तीश शहायक उपनिरिक्षक सद्बीर सिंग थाना निसिंग को सोपी गई थी इस दोरान पुलिस को सूचना प्राप्त हुई गुप्त सूचना के आधार पर दबिश दे कर आरोपी गुर्बास को उसके घर सिंगडा से काबू किया गया आरोपी के कबजे से वारदात में इस्तमाल डंडावे चीने गए 10,000 रुपए पुलिस टीम द्वारा बरामत किये गए आरोपी को अदालत में पेश किया गया जहां से उसे जेल भेज दिया गया समाचार एक्सपर्स की रिपोर्ट कि कर दोलिए जाओ बरामत किया जहां से उसे जाओ आरोपी के वार्ट कि वार्ट कि वार्ट कि अध्या कि अध्या कि भी बार कि अध्या झाल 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 झाल